हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मटर पनीर की रेसिपी। हालाँकि मुझे पता है मटर पनीर की रेसिपी कोई नई नहीं है, लेकिन हाँ सबका अपना अलग अलग तरीका होता है। मुझे नहीं पता आप लोग इस तरीके से बनाते हैं कि नहीं बनाते हैं, लेकिन बहुत ही जल्दी बन जाती है, ज़्यादा तामझाम नहीं है। मतलब कोई भी आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मेहमान आ रहे हैं तो आप झट से बना सकते हैं। देखकर आपको लग ही रहा होगा अच्छी बनी है, तो इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो है मैं सबसे पहले मटर निकाल रही हूँ। मटर पनीर है तो इसमें दो चीज़ जो है सबसे अहम है, वो है मटर और पनीर। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले मटर ही निकाल कर रख रही हूँ। आटा वगैरह मैंने लगा कर रख लिया है क्योंकि उसको रेस्ट देना होता है। तो यहाँ पे मटर निकाल लूँगी। हरे मटर हैं जो आजकल खूब आ रहे हैं, अगर आपके पास फ्रोज़न वाले हैं आप उनको यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर ये आ रहे हैं तो आप इन्हीं का यूज़ कीजिए, ये ज़्यादा अच्छे रहते हैं तो और जल्दी से गलते भी हैं। फ्रोज़न मटर जल्दी से गलते भी नहीं हैं, ये जल्दी से गलते हैं उनकी अपेक्षा। बाकी तो देखिए आपकी मर्ज़ी है, जो आपको आसानी से मिल जाए आप उससे बनाइए। तो यहाँ पर हमने ये हरे मटर जो हैं इनको उबालने के लिए कुकर में चढ़ा दिया है। पानी बहुत मामूली सा है, धो लिया है। मटर आप और भी ले सकते हैं, अपने मुताबिक आप कोई भी सामान कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मसाला बनाएंगे हम, सबसे पहले पेस्ट बनाएंगे। तो हमने दो बड़े बड़े प्याज लिए हैं और उसके बाद मैंने मिर्च ली है, पाँच छः मिर्च हैं और खूब सारी लहसुन की कलियाँ हैं, अदरक है। आप अपने हिसाब से चीज़ों को कम या ज़्यादा घटा या बढ़ा सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हैं जो हमारे किचन में होती ही होती हैं, कुछ भी अलग से नहीं लिया है। आप देखिए मटर पनीर बना रहे हैं तो मटर और पनीर तो अलग से लेना ही पड़ेगा। तो अब मैं क्या करूँगी, इसका पेस्ट बना लूँगी अपने ये नए वाले मिक्सर में। आप लोगों में से बहुत सारे लोग पूछते हैं रश्मि ये कैसा है, इसको दिखाना, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को इसको दिखाने वाली हूँ। पर आप लोग बता देना आप देखना चाहते हैं कि नहीं देखना चाहते हैं, तभी मैं दिखाऊँगी। नेक्स्ट में नहीं तो नेक्स्ट से नेक्स्ट में दिखा दूँगी। तो यहाँ पे पेस्ट बन चुका है और मैंने यहाँ पे कढ़ाई गैस पे चढ़ा दी है, तेल गरम करने के लिए रख दिया है। अगर आप चाहो तेल में बनाओ, चाहो रिफाइंड में बनाओ, चाहो तो जो भी आपको यूज़ करना है घी तेल, वो आप यूज़ कर सकते हो। तो मैंने तेल लिया है और उसके बाद यहाँ पे खड़े मसाले डाले हैं, जैसे कि जीरा है, हरी इलायची है, काली इलायची है, लौंग है, काली मिर्च है। आप इसमें तेज़ पत्ता, दालचीनी ये सब भी डाल सकते हो, वही अपने हिसाब से मसालों को कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पे जो पेस्ट हमने बनाया था प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च से, उसको डाला और उसको हमने खूब पका लिया है। आप देख भी रहे हैं कि रंग उसका चेंज हो गया है। तो चेंज होने के बाद जब कलर चेंज हो गया, खुशबू आने लगी मसाले से, तो हमने यहाँ पे टमाटर का पेस्ट भी डाल दिया है। हमने यहाँ पे चार से पाँच टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, जिसका हमने पेस्ट बनाया है।
और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे प्याज के मसाले के साथ। और अब हम इसमें ऐड करेंगे सूखे मसाले। सूखे मसाले भी मैं कोई ज़्यादा नहीं लेने वाली हूँ, नॉर्मल से लूँगी जो हमारे घर में होते हैं। जैसे कि लाल मिर्च हो गया, नमक हो गया, धनिया पाउडर हो गया, हल्दी हो गया और साथ में जीरा पाउडर। जीरा पाउडर आप डालना चाहें डालें, ना डालना चाहें ना डालें, लेकिन अच्छा लगता है। अगर पाउडर नहीं है तो आप करें, गरम मसाला तो डालते ही हैं, गरम मसाले में सारे पाउडर होते हैं पहले से ही।
और अगर आप जीरा का डालना चाहते हैं तो जीरे को हल्का सा तवे पर भून लिए, भून लीजिए और उसको इमाम जस्ते में हल्का सा दरदरा कर लीजिए और फिर वो डाल भी, वो भी डाल सकते हो आप। तो यहाँ पर ये मैंने सारे मसालों को अच्छे से मिक्स किया, उसके बाद ढककर छोड़ दिया था। बीच बीच में मैंने एक दो बार चलाया भी है और करीबन दो से ढाई मिनट तक हमने इसको पकाया है। तो मैं यहाँ पे चेक कर रही हूँ इसको और अब मैं इसमें डालूँगी मलाई। मलाई मैं रखी हुई नहीं डाल रही हूँ, जो दूध पे ताज़ी मलाई आती है हमारे एक दिन पहले के दूध पे, वो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने चार चम्मच के करीब भरकर मलाई ले ली है और इसको हम मिक्स कर देंगे। ताज़ी मलाई है, जब हम इसको मिक्स करेंगे एकदम से ये मिक्स हो जाएगी, मतलब इसकी गुठलियाँ नज़र नहीं आएंगी जैसे कि मलाई में होता है। अगर आप रखी हुई डालते हो पाँच छः दिन पुरानी तो उसको थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन ताज़े दूध की मलाई एकदम से घुल जाती है। बस इसको टाइम लगेगा मलाई से घी अलग होने में, यानी मसाले से तेल अलग होने में टाइम लगेगा, तो इसको ढककर छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर मैं चेक कर रही हूँ करीबन दो ढाई मिनट बाद। इस बीच भी मैं एक से दो बार चेक कर चुकी हूँ, क्योंकि अगर आप नहीं चेक करोगे तो मसाला लग जाएगा, जल जाएगा, तो बीच बीच में चेक करते रहिएगा। तो यहाँ पर देखिए मसाले से अच्छे से तेल अलग हो गया था, आपने देखा है घी अलग हो गया था। तो हम यहाँ पे एक चीज़ और डालने वाले हैं, वो है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी का बहुत लोग पूछते हैं, रश्मि आप अपने हर खाने में डालते हो, तो कश्मीरी मेथी डालने से, कसूरी मेथी डालने से क्या होता है ना, खाने में बहुत अच्छी खुशबू और बहुत अच्छा टेस्ट आता है, जैसा कि बाहर के खाने का होता है। रेस्टोरेंट, ढाबा, होटल, इनमें सब खानों में जो है, बाहर के खानों में कसूरी मेथी यूज़ होती है। तो इसको मैंने फिर ढककर छोड़ दिया था और अच्छे से ये मसाला हमारा हो चुका है तैयार। तो अब हम यहाँ पे मटर डाल देंगे जो हमने उबाल कर रखी थी। मैंने एक सीटी भी नहीं लगाई थी मटर में, जैसे ही सूसू होना लगा कुकर, मतलब कि जैसे ही सीटी आने वाली थी मैंने गैस बंद कर दी थी, क्योंकि मटर को हमको बिल्कुल नहीं गलाना है, हल्का सा उसको कच्चा रखना था मुझे। मतलब मैं नाइन्टी परसेंट ही मटर को कुक करती हूँ। उसके बाद ढककर इसको छोड़ देंगे करीबन तीन से चार मिनट और उसके बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं पनीर। अब बस ये हमारा काम जो है मटर पनीर का लगभग ख़त्म है। आपने देखा कि हमने जो है खामोखा का कुछ भी तामझाम नहीं किया है। घर में जो हमारे होती है, सभी के घरों में ये चार पांच खड़े मसाले भी होते हैं, सूखे मसाले भी होते हैं, कसूरी मेथी भी होती है। नहीं है तो मैं बोलूँगी लाइए, ट्राई कीजिए, आपको पसंद आने वाली है और आप छोड़ेंगे नहीं फिर कसूरी मेथी को। तो यहाँ पर जो है देखिए पनीर डालने के बाद भी हमने इसको दो मिनट तक जो है अच्छे से पकाया और अभी इसमें बॉयल आ रहा है और अभी हम इसको दो तीन मिनट तक और पकाएंगे। थोड़ा सा पानी इसका कम करेंगे। पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, जितना भी आपको तरी रखनी है। चावल के साथ खाना है तो थोड़ा सा जो है तरी रखनी पड़ेगी, पराठे रोटी पूरी के साथ खाना है तो तरी को थोड़ा सा कम करना पड़ेगा।
तो अभी हम इसको जो है और पका लेंगे, इसको प्लेट को ढककर रख देंगे। गैस मैंने चेंज कर दी क्योंकि दूसरी साइड मुझे रोटी भी बनानी है। तो यहाँ पे देखिए पनीर कम हो गया है ना, हमने इसको अच्छे से पका लिया है और इसकी गैस भी बंद कर दी है। और अब आप देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। यकीन मानिए खाने में भी बहुत टेस्टी था। जब आप ट्राई करेंगे आप खुद मुझे कमेंट कर कर बोलेंगे कि हाँ रश्मि अच्छा बना था। बस चीज़ों को आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा, जितना नमक मिर्च मसाले आप खाते हैं उस हिसाब से कर लीजिएगा। तो खाना पीना इन लोगों का तो हो चुका है, मेरा नहीं हुआ है। मैं छत पर आ गई थी कपड़े उतारने के लिए, क्योंकि आप देख रहे हैं ना राम जी बिल्कुल तैयार हैं बरसने के लिए। तो मैंने कहा चलो भाई उससे पहले हम कपड़े उतारते हैं, इत्मीनान से बैठकर खाना खाएंगे। मतलब दिमाग में खाना खाते वक्त ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए कि यार बारिश आने वाली है हमें कपड़े उतारने हैं तो झेड़ पेड़ खाना नहीं खाना है। खाना इंसान को हमेशा आराम से बैठकर खाना चाहिए, सुकून के साथ खाना चाहिए, क्योंकि हम सब कुछ किस लिए करते हैं, पेट के लिए। ऐसा सुना भी होगा आपने, पेट के लिए कमा रहे हैं, तो जब उसी को हम आराम से ना खा पाएँ तो फिर बेकार है। तो आप देखिए मौसम, हमारी गुड़िया रानी के हाथ में फ़ोन है, इस टाइम वही रिकॉर्ड कर रही हैं। तो यहाँ पर वो रिकॉर्ड कर रही थी, ये मैंने बोला कि जब तुम रिकॉर्ड कर ही रहे हो तो आ, मौसम दिखाओ कितना अच्छा हो रहा है और किस किस के यहाँ पे इन दो दिनों में मौसम चेंज हुआ है मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरे यहाँ तो हुआ है और मेरे यहाँ के आसपास के इलाकों में भी हुआ है, लेकिन आप लोगों के यहाँ हुआ है कि नहीं ये बताइएगा मुझे कमेंट कर कर। ऐसा मौसम अच्छा तो बहुत लगता है, लेकिन जिनके कपड़े आज धुलने वाले होंगे उनको बड़ा गुस्सा आएगा। अब हमारे तो कल धुल चुके और लगभग सूख भी चुके, क्योंकि सुबह सुबह डाल दिए थे। बारिश जब अब तक आई नहीं थी बारह एक बजे तक, उसके बाद बारिश आई है तो लगभग कपड़े भी हमारे सूख चुके हैं। हाँ अगर मशीन में कपड़े होते ना तो यार ये लगता अभी एक दिन और राम जी रुक जाते तो हमारे कपड़े धुल जाते। तो बस मैं नीचे आ गई हूँ, कपड़े बहुत हैं, अभी तो नीचे भी हैं स्टैंड पे, नीचे उधर की साइड तार पर भी हैं, लेकिन चलिए थोड़े थोड़े कपड़े लेते हैं और इनको तय करते हैं।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो यहाँ पर ना मैं जीन्सें फैलाऊंगी डाइनिंग की टेबल मेज उस पे चेयर पे, क्योंकि ये सूख गई है, लेकिन ये पीछे की साइड वाली जो जेब है वो गीली है और कपड़े ज़्यादा हैं, बाहर पहले से ही कपड़े हैं। कल आप लोगों को पता ही है मशीन लगी थी, मौसम ख़राब है। वो तो आ, पहले भी एक बार हल्की हल्की बारिश आई थी थोड़ी देर पहले ना, जब ये थे घर पे ग्यारह सवा ग्यारह बजे के करीब, तो ये बोल रहे थे कि कपड़े उतार लाते हैं। बारिश आ गई, हल्की हल्की आ गई थी, धूप निकली हुई थी। मैंने कहा ना पड़े रहने दो, इतने भी ना सूखते अगर उस टाइम उतार लाते तो। अभी तो बस बहुत ही हल्के हल्के से गीले हैं, अलमारी में नहीं रख सकते, महक हो जाते हैं अगर कपड़ा हल्का सा भी गीला हो तो। सबका तो खाना पीना हो चुका है, बस मैं बची हूँ, मैं करूँगी। मैंने कहा इत्मीनान से पहले कपड़े वगैरह उतार लूँ, फिर ना इन्हीं में ही ध्यान पड़ा रहेगा। और खाते खाते बीच में बारिश आ गई तो आप समझ सकते हो ना, मन नहीं करेगा उठने का, तो इस वजह से।
कुंडी वगैरह लगाऊँ इधर की गुड्डू ने ऐसे ही बंद कर दिया। उसको जल्दी लग रही थी अपने काम की, उसने ऐसे ही बंद कर दिया जल्दी जल्दी। कुछ तो सूखे, अगर उनके कहने से उतार लाती तो गीले ही पड़े रहते बहुत सारे। मौसम अच्छा हो गया है, पर ठंड हो जाएगी शायद अब बारिश होगी तो। इसीलिए मैंने खिड़कियाँ बंद करा दी थी कि बारिश हो, इधर की साइड की ना आ जाए ना बारिश। तो बंद कर देते हैं मैंने कहा टाइम से। चलो भाई चलते हैं बाहर, इस कमरे की करते हैं लाइट बंद। आ जाओ आप सब भी बाहर।
तो मैंने अपना खाना लगा लिया है, थोड़े से चावल रखे हुए थे वो भी मैंने ले लिए हैं और मटर पनीर की सब्ज़ी ले ली है और रोटी ले ली है और हम करेंगे लाइट बंद और हम चलेंगे किचन में। आप लोग भी खा लीजिए।
किचन में चलेंगे?
ओ कमरे में नीचे बैठ के खाऊँगी आराम से, उधर की साइड खिड़की की तरफ़ से नज़ारा देखते हुए। <laughs> बड़े बार नज़ारे दिखते हैं, पर चलो कोई बात नहीं। तो आप लोग भी खा लो, मैं भी खाती हूँ और फिर मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर में। और कैसा बनाया मटर पनीर बताइए।
तो खाना हो चुका है और बाहर जो है मौसम देखिए खूब हवा चल रही है। तो अगर मैं कपड़े ना उतार कर लाती तो जो है मेरे कपड़े ना हो जाते, काम ख़राब हो जाता, क्योंकि हवा बहुत तेज़ चल रही है, बारिश भी आ चुकी है इस बीच। और अगर मैं पहले उतार लाती, मतलब जब एक बार और हल्की सी बूंदाबांदी हुई थी तो गलत डिसीज़न हो जाता मेरा। विपिन बोल रहे थे एकदम से जब हल्की फुल्की बारिश आई थी, धूप निकली हुई थी, ये कपड़े उतार लो, मैंने अच्छा करा उस टाइम नहीं उतारे, वरना कपड़े सूखते नहीं, तो दोनों तरफ से जो है वो हो जाता। तो चलो जो हुआ सो हुआ, पर जब कपड़े होते हैं ना यार, आप समझ सकते हो, टेंशन हो जाती है एक हाउस वाइफ को, अब कपड़े कैसे होंगे, अब कपड़े का कैसे होगा, घर में कपड़े ही कपड़े दिखेंगे। अगर कपड़े ना धोए हों तो फिर और भी ज़्यादा टेंशन हो जाती है। ऊपर से बारिश और लाइट ऐसा हो जाता है, जब बारिश खूब पड़ती है ना तो लाइट भाग जाती है, और फिर लाइट भागती है तो पानी भी भाग जाता है, तो फिर सब कुछ अटका अटका रह जाता है।
तो मैं रज़ाई में लेटी हुई हूँ और ठंड हो गई है। ठंड ठंड वैसे ठंड हो या गर्मी हो, जब हम बैठ जाते हैं, लेट जाते हैं, तब हमें ज़्यादा लगती है। काम करते हुए पता नहीं चलता है।
तो मैं लेटी हुई हूँ, खाना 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 पीना हो जाने के बाद से ही। बस दो चार बर्तन थे, वो साफ़ किए थे, कढ़ाई वगैरह रखी हुई है, वो मैंने कहा हो जाएगी, आजकल बाहर खाना रह भी जाए तो ख़राब नहीं होता है, क्योंकि ठंड बहुत है और आज बारिश हुई है। चाहे ठंड बढ़ी हो या ना बढ़ी हो, लेकिन ये लग रहा है कि ठंड बढ़ गई है, ठंड हो गई है। हवा चल रही है बाहर बहुत तेज़ तेज़ और बीच बीच में बारिश आ रही है, जा रही है, आ रही है, जा रही है और कुछ भी करने का मन नहीं करता है ऐसे में। बच्चे ट्यूशन गए हैं और करीबन टाइम होगा साढ़े चार बजे का। आजकल उनका ट्यूशन टाइम चेंज है, मैं दिखाती हूँ मेरा दूसरा फ़ोन कहाँ है। ये रहा मेरा दूसरा फ़ोन। ये देखिए टाइम आप, ये देखिए, ठीक है। और ना मेरे सर में मीठा मीठा दर्द भी हो रहा है, मेरा मन हो रहा है चाय का। बट uh, मैं सोच भी रही हूँ कहीं जाने का तो मैं सोच रही हूँ वहाँ चली जाती हूँ। क्यों ना वहीं चाय पी लेंगे हम जाके। देखते हैं, सो भी सकती हूँ। चाय का तो ये है ना कि विपिन आएँगे तब भी चाय बनती है, ठंड में आता है बंदा तो रहता ही है कि चाय पिला लें गरम गरम तो उस टाइम बनती है चाय या कॉफ़ी। गुड्डू फेंट देती है तो कॉफ़ी भी पी लेते हैं। तो देखते हैं क्या करते हैं, क्या नहीं करते। शाम को कुछ नहीं बनेगा क्योंकि जब दोपहर में कुछ बन जाता है तो वो रखा रहता है। थोड़ा सा रात का भी रखा है तो वही पहले ख़त्म होगा और फिर वही तभी फिर दोबारा बनेगा। देखो, ऐसा हम सभी के घर में होता है कि अगर कुछ रखा है थोड़ा बहुत तो हम उसको पहले खा लें, फिर दूसरा बनाएँ। इससे अन्न का अपमान नहीं होता है। अन्न का अपमान होता है जब अगर कुछ रखा है आप दोबारा, होता है देखिए बहुत सारे लोग हैं जिनको बस ताज़ा ताज़ा बनाओ, खाओ, सेहत के लिए भी अच्छा होता है, लेकिन जेब के लिए अच्छा नहीं होता है। सेहत के लिए बेशक ताज़ा ताज़ा अच्छा हो, लेकिन जेब के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता। जेब के लिए हानिकारक है और वेस्ट भी होता है, या फिर आप उतना ही बनाओ, लेकिन कितना भी आप उतना बनाओ, थोड़ा बहुत तो बच ही जाता है ना तो इस वजह से। तो जी ठंड हो रही है, आप लोग भी मुझे बताना, आप लोगों के यहाँ भी बारिश हुई, ठंड बढ़ी, क्या रहा क्या नहीं रहा। कपड़े भी बाहर स्टैंड पड़ा है, टीन के नीचे रखा है, पड़ा नहीं है, कपड़े हैं उस पर भी हवा लग रही है। स्टैंड ऐसी जगह पे रखा है जहाँ पे इस टाइम धूप आ रही है थोड़ी बहुत, जैसे बीच बीच में धूप निकली है हल्की फुल्की, अभी तो नहीं है, तो वो आ रही थी स्टैंड पे। तो मैं सोती हूँ थोड़ी देर, फिर मिलती हूँ आप लोगों से शाम में सीधा।
तो कॉफ़ी फेंटी है गुड्डू ने मेरे लिए और बहुत अच्छे से फेंट देती है वो, एक से दो मिनट के अंदर। और मैं बनाऊँगी अपने लिए कॉफ़ी, दूध गर्म कर लिया है, थोड़ा सा और कर लेती हूँ तेज़ गर्म, और ठंडी ठंड में पियेंगे कॉफ़ी। उसके बाद कुछ बर्तन है, कुछ के दो एक प्लेट है, इनको जो शाम में दिया है, ब्रेड ब्रेड सैंडविच बना के दिया था, वो वाला नहीं होता जो वेजिटेबल
मेयोनीज़, बारीक बारीक खीरा, टमाटर झटपट से वो दिया था इनको ट्यूशन से आते तो उसकी प्लेट्स वगैरह हैं, एक ये कढ़ाई है, इसको खाली करूँगी। मैंने कहा उससे पहले हम कॉफ़ी पी लेते हैं, फिर करूँगी आराम से बैठ के। मंदिर में आरती हो रही है।
तो कॉफ़ी मैंने पी ली है और उसके बाद तुरंत मैं किचन में आई, कुछ एक बर्तन थे मेरे तो मैंने कहा इनको भी मैं कर लेती हूँ। आजकल फिर से मौसम चेंज हो गया है तो आप समझ सकते हैं ना, जो काम हो रहा हो उसको कर लो। एक बार अगर आपने बिस्तर पकड़ा, रज़ाई ओढ़ी तो फिर समझो सारे काम अटके रह जाते हैं और रज़ाई से उठते हुए तो भैया बहुत ठंड लगती है। ठंड ना मुझे इसीलिए अच्छी नहीं लगती क्योंकि ठंड के दिनों में मेरे अंदर आलस आ जाता है, मेरा मन नहीं करता है। हाँ गर्मियाँ आती है ना तो मुझे फुर्ती सी आ जाती है। सुबह, शाम किसी भी टाइम उठाओ, काम करवाओ, एक एनर्जी सी रहती है बॉडी में, लेकिन सर्दियों में मेरे साथ ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, मेरे को बड़ा आलस होता है। जब तक मैं कर रही हूँ काम तो कर रही हूँ, लगी हुई हूँ, लेकिन जब मैं बैठ जाती हूँ, ख़ास तौर से रजाई में बैठ गई तो फिर मैं ढीली पड़ जाती हूँ, मेरा काम धाम करने को फिर दिल नहीं चाहता है। मेरे साथ ये चीज़ है, अगर आप में से किसी के साथ है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक मन में ये आएगा कि चलो मैं ही अकेली ऐसी नहीं हूँ, आप में से भी बहुत सारे लोग इस तरह के हैं, तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। और बाकी मैं यहाँ पे बर्तन वगैरह कर लूँगी। आप लोग बोलेंगे फिर वही चीज़, कुछ लोग पूछते हैं कि रश्मि आप क्यों कर रहे हो, नेहा नहीं आती है ये वो। तो देखिए नेहा पूरे दिन के काम नहीं करती है ना, बहुत सारा काम होता है घर में। अब हम बर्तनों को जमा नहीं कर सकते हैं, बर्तन चाहिए होते हैं खाने पीने में, तो वो करने पड़ते हैं बीच बीच में दो एक बार, तो वो मैं कर लेती हूँ। उसके बाद जब रात के होते हैं उसमें मैं छोड़ देती हूँ, वो सुबह में आती हैं वो कर लेती हैं। तो चलिए अब मुझे दीजिए इजाज़त, यहीं पर हम करेंगे अपनी इस वीडियो का एंड। आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके बताइएगा। मटर पनीर की सब्ज़ी मैं ज़रूर बोलूँगी कि आप लोग ट्राई करिएगा। मटर पनीर की सब्ज़ी वैसे दो तीन तरीक़ों से मैं बनाती हूँ, तीन तरीक़ों से। एक और भी जल्दी बाजा, एक और भी जल्दी तरीका है, एक ये मीडियम बीच वाला था जो शेयर किया है। तीसरे नंबर का तरीका जो है वो थोड़ा सा लंबी स्कीम है, तो वो भी शेयर करूँगी। लेकिन ये तरीका मुझे सबसे बेस्ट लगता है, सबसे सुपर टेस्ट होता है। तो दीजिए मुझे इजाज़त यहीं पर अपनी इस वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, मतलब कल तक के लिए बाय बाय। कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। Bye bye, good night.